क्या हाल है भाई लोग, सब बढ़िया है ना? आशा है कि आप सब चंगा ही होंगे। भाई leo movie hidden details का Part-1, Part-2 और Part-3 के बाद Part-4 भी हम आपके लिए ले आए हैं। और आज के इस वीडियो में भी हम काफी सारे हिडन डिटेल्स और रेफरेंसेस के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि ये ईगल को डायरेक्टर ने कैसे दिखाया है, इस कड़ा का क्या मीनिंग है और डायरेक्टर इसमें आइस एंड फायर का रेफरेंस कहाँ कहाँ दिए है, ऐसे बहुत कुछ। और हाँ भाई लोग, वीडियो के एंडिंग में lcu का कुछ स्पेशल अपडेट के बारे में भी हम बात करने वाले हैं, तो अगर आप एक lcu का फैन हो तो भाई आप उसे मिस मत करना, ठीक है? तो चलो भाई फिर देरी किस बात की, जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहाँ से शुरू करें? लास्ट वीडियो में हम हेरोल्ड का डबल रोल के बारे में बात कर रहे थे, तो चलो वहीं से स्टार्ट करते हैं। अब भाई देखो, हाँ इस lcu में हेरोल्ड का डबल रोल तो है, पर उसे हम स्मार्टली प्रॉपरली कोई प्लान बना के तो नहीं, एक मिस्टेक के रूप में है बोल सकते हैं। देखो विक्रम में हम सबने देखा है, जब विक्रम जेल से अपना टीम को छुड़ा लेता है तो वहां से वो लोग एक खुफिया रास्ता से होकर जाते हैं और एक थिएटर में निकलते हैं, और वो थिएटर में जो मूवी चल रही होती है उसमें अर्जुन सरजा भी है। अगर आपने हमारा Vikram Hidden Details वाला Part-2 वीडियो देखा है तो आपको पता होगा, उसमें हम इसके बारे में बात भी किए थे। मतलब इस lcu में हमें एक अर्जुन सरजा हेरोल्ड के रूप में दिखते हैं तो एक अर्जुन सरजा एक्टर के रूप में। ऐसे ही आप अगर मंसूर अली खान को भी देखोगे तो उनका भी डबल रोल हमें lcu में दिख जाता है। एक तो हृदयराज का कैरेक्टर में आप सब जानते ही हो, और एक विक्रम मूवी में ही जोश के साथ जो काम करने वाला बंदा जो बाद में रोलेक्स के सीन पर भी दिखता है, उसका एक फेवरेट गाना होता है जिसे वो बार बार सुनता रहता है। स्टार्टिंग में कर्नन का झूठा मर्डर वाला सीन पर हम सबने देखा है, उसके बाद वो जेल फाइट वाला सीन से पहले भी, तो उस गाने में हमें और कोई नहीं मंसूर अली खान ही दिख रहे हैं। मंसूर अली खान के असुरन फिल्म का ही ये गाना है जो फिल्म की 1995 में रिलीज हुआ था। मतलब lcu के अंदर इनका भी एक नहीं डबल रोल हो गया, एक एक्टर वाला और एक लियो का दोस्त वाला। मतलब ये थोड़ा मल्टीवर्स टाइप हो गया ना, पर कोई नहीं चलता है। फिर भी अगर आपको ये ज्यादा लग रहा है तो भाई फिर कॉप यूनिवर्स में जो हुआ है आप अगर देखोगे तो सर पे हाथ दे के बैठ जाओगे। उसके बारे में जानना है तो आप हमारा ये वाला वीडियो देख लेना, सब समझ जाओगे। खैर डिटेल हो या मिस्टेक हो, हमें लगा इसे भी बहुत लोग नोटिस नहीं किए होंगे इसलिए बता दिया। आपने अगर इसे पहले से नोटिस कर लिया था तो हमें कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट, आइस एंड फायर, ये सिंबल को डायरेक्टर अपने हर ट्वीट में कितना यूज करते थे ये तो आप सब जानते ही होंगे। अब मूवी रिलीज के बाद हमें उसका जवाब भी मिल चुका है। वो लियो का वही दो लाइफ का ही हिंट दे रहे थे। पर इतना ही नहीं, आरआरआर में जैसे राजामौली जी ने वाटर एंड फायर का बहुत सारे जगहों पर रेफरेंस दिया था, जिसके बारे में कि हम आरआरआर हिडन डिटेल्स वाला वीडियो में बात भी किए थे, वैसे इसमें भी lokesh kanagaraj ice and fire का बहुत सारे जगहों पर रेफरेंस दिया है। जैसे कि लियो के सिंबल फायर है तो उसके चारों तरफ हमें फायर ही दिखता है, वैसे ही पार्थिवन का सिंबल आइस है तो इसके चारों तरफ हमें आइस ही दिखता है। लियो का एंट्री सॉन्ग में हमें फायर की तरह एक धांसू सॉन्ग देखने मिलता है, तो पार्थिवन का पहला सॉन्ग में हमें एक नरम सा सॉन्ग देखने मिलता है। लियो के लिए बेडेस लियो दा सॉन्ग बना है, तो पार्थिवन के लिए एक ऑर्डिनरी पर्सन हमेशा हर जगह ये दिखाया है भाई। और आखिर में जब पार्थिवन लियो दास में बदलता है तब भी इसी फायर से ही वो सीन स्टार्ट होता है। यहाँ हेरोल्ड क्या बोलता है याद है ना, क्योंकि फायर का सिंबल तो लियो का है।
अब लियो जागेगा।
और हाँ भाई, Part-2 वीडियो के कमेंट में जो कुछ फिल्में भाई बोल रहे थे कि भाई पार्थिवन को हाइना की तरह नहीं लायन की तरह दिखाया है, तो भाई हाँ आप भी बिल्कुल सही हो, पर आपने शायद हमारा बात अच्छे से समझे नहीं। लायन की तरह वो लियो को दिखाए है जो पास्ट में एग्जिस्ट करता था, पर प्रेजेंट में तो वो बदल चुका है ना भाई, इसीलिए इसे एक हाइना की तरह दिखाए है। मतलब पास्ट में ये लियो था तो लायन था, प्रेजेंट में अब ये पार्थिवन है तो हाइना है। आइस एंड फायर की तरह और अल्टर ईगो की तरह हर चीज में हीरो का दो रूप दिखाए है भाई, एनिमल मेटाफर्स में भी। आशा है कि अब आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट अब ईगल। ईगल को इसमें एक विटनेस की तरह दिखाया है जो कि सब कुछ देखा है, सब कुछ मतलब सब कुछ, दासन को फैक्ट्री बनने से लेकर दासन को फैक्ट्री बर्बाद होने तक। वो लियो को अपना पापा का ऑर्डर मानते हुए भी देखा है और उसी पापा से इनका बलि देने वाले बात को भी देखा है। इसीलिए तो ये लियो का ज्यादा कुछ हिंट नहीं देता भाई, क्योंकि वो जानता है कौन सही है और कौन गलत। मतलब सब कुछ खत्म होने के बाद सिर्फ यही एक पक्षी बचता है जो दासन को फैमिली और फैक्ट्री के बारे में जानता है। तो इसे डायरेक्टर इन सब का एक विटनेस की तरह ही दिखाए है। लेकिन इतना ही नहीं, इसे आगे जाकर विक्रम वाला कनेक्शन से जोड़कर भी दिखाए है। लास्ट में हमने देखा है विक्रम जब पार्थिवन को फोन करता है तो वो पार्थिवन का घर को भी अपने स्क्रीन पर देख रहा होता है। इसका मतलब जब से पार्थिवन का फोटो सामने आया है तब से विक्रम अपने एजेंट को लगाकर पार्थिवन, पार्थिवन का फैमिली और उसके घर के साथ साथ उनका सारा एक्टिविटीज के ऊपर भी नजर रख रहा था। मतलब पहले दासन को का हिस्ट्री के ऊपर जैसे वो ईगल नजर रख रहा था, वैसे बाद में पार्थिवन का कहानी के ऊपर यहाँ विक्रम नजर रख रहा है। तो इन दोनों में फर्क क्या है? कुछ नहीं, ये एक ही है। इसीलिए देखना प्रोमो वीडियो में भी हमें एक ईगल को दिखाया गया था, उसमें जो कुछ भी घट रहा था उन सारे कार्यकलाप को ऊपर से एक ईगल देख रहा था। मतलब वो सच में विक्रम का ही रेफरेंस था। तो अब हम इन्हें क्या कहे भाई, महाभारत के वो बारबरी। नेक्स्ट कड़ा। भाई यार डायरेक्टर lokesh kanagaraj और उनके कड़ा, इनका ये रिश्ता क्या कहलाता है हमें नहीं पता, पर lokesh kanagaraj अपने किसी भी मूवी में हीरो के हाथ में कड़ा पहनाए बिना उसे नहीं दिखाते। विक्रम में अगर आपको याद हो तो जैसे विक्रम अपना नाम बदलकर रह रहा था, कर्णन बनकर रह रहा था, तो विक्रम के हाथ में हमें कुछ नहीं दिखता, हमेशा खाली रहता है। पर जब वो दुनिया के सामने अपना मास्क उतार लेता है या कहे वही विक्रम है बोल के मान लेता है, तो उसके बाद से विक्रम के हाथ में हमें वो कड़ा दिखाया जाता है। इसे हम vikram hidden details का Part-3 वीडियो में भी कवर किया था। अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो बाद में जाकर उसे देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हाँ तो हम बोल रहे थे जैसे विक्रम में विक्रम खुद को विक्रम मानते ही उसके हाथ में हमें ये कड़ा दिखाया गया था, वैसे ही इसमें भी जब लियो पार्थिवन बनकर रह रहा होता है तो उसका हाथ हमेशा खाली रहता है, और जब पार्थिवन वो लियो है बोलकर मान जाता है तो उसके बाद हमें उसके हाथ में वो कड़ा दिखाया जाता है, पर सिर्फ कुछ समय के लिए ही। लियो वो कड़ा पहनता है, फैक्ट्री को जलाता है, उसके बाद वापस से वो उस कड़ा को निकाल देता है, क्योंकि वो कड़ा पहनना मतलब पुराना लाइफ में जाना। जैसे कि विक्रम एक बार वो कड़ा पहन लिया तो और नहीं खोला, क्योंकि वो फिर से अपना पुराना लाइफ चुना, विक्रम का लाइफ चुना, क्योंकि विक्रम ही एक ड्रग्स फ्री सोसाइटी बना सकता है, कर्णन नहीं, इसीलिए वो और कड़ा नहीं खोलता। लेकिन लियो उस कड़ा को खोल देता है क्योंकि वो वापस से अपना पुराना लाइफ नहीं चाहता, लियो बनना नहीं चाहता, वो पार्थिवन ही ठीक है। वो बोलता है ना, अतीत के बारे में बार बार बात करे तो अतीत में कुछ अच्छा होना चाहिए, पर लियो का ऐसा कुछ सीन नहीं था। ये जाने अनजाने में अतीत में बहुत मिस्टेक किया है, तो उसे ठीक करने के लिए इसे चाहिए था एक परिवार जो कि उसे अभी मिल चुका है, तो ये वापस से और वो पुराना लाइफ को क्यों चुनेगा, इसीलिए वो उस फैक्ट्री को उड़ाने तक ही उस कड़ा को पहनता है, उसके बाद निकाल देता है। मतलब ये पार्थिवन का लाइफ चुनता है। कितना कूल डिटेल्स है ना, क्या आपने इसे नोटिस किया था? और ये कड़ा वाला खेल भी डायरेक्टर अभी नहीं कर रहे भाई, पहले से ही। मतलब सब में ऐसे कड़ा को लेके ओल्ड लाइफ न्यू लाइफ नहीं खेल रहे, वो तो स्पेशल शायद इन दोनों के लिए ही था। हम कड़ा के साथ हीरो को दिखाने की बात कर रहे हैं। उनका पहला मूवी मानागरम में भी हीरो के हाथ में हमें ऐसा ही कुछ देखने मिला था। फिर मास्टर में भी देखोगे तो हीरो के हाथ में हमें वो कड़ा देखने मिला था, जिसका रेफरेंस के हमें ना रेडी सॉन्ग में भी दिया गया था। अब आप ये मत कहना कि कैथी में कड़ा कहाँ था, अरे भाई उसमें डायरेक्टर ने हीरो के हाथ में जो पहनाया है उसके सामने तो ये कड़ा कुछ भी नहीं है यार। उनके लिए डायरेक्टर की तरफ से वो स्पेशल कड़ा था। भगवान ना करे डायरेक्टर कभी भी ऐसा सोचे, पर आगे जाकर अगर कभी भी दिल्ली को कुछ होता है तो टोनी स्टार्क को जैसे उसका आर्क रिएक्टर से याद किया जाता है, वैसा सीन यहाँ स्पेशल कड़ा का हो जाएगा। आयरन मैन का खेल उस आर्क रिएक्टर से शुरू और हमारा दिल्ली का खेल इस हथकड़ी से। डायरेक्टर ने ऐसा स्पेशल कड़ा बनाया हमारा दिल्ली के लिए, समझ रहे हो। डर बस यही है कि टोनी की तरह हाल वो आखिर में कहीं दिल्ली का ना कर दे। खैर हम कड़ा की बात कर रहे थे तो पता नहीं उनका और ये कड़ा का रिश्ता क्या है, पर वो अपने मूवी में ये कड़ा का कैमियो कराना बिल्कुल नहीं भूलते और हमें पता है इसे भी आपने जरूर मिस कर दिया होगा, इसीलिए हमने बता दिया। वैसे हमें तो लगता है आपने ये भी मिस कर दिया होगा कि थलापति 67 का शूटिंग जब स्टार्ट हुआ था तो डायरेक्टर ने ऐसा ये कड़ा वाला फोटोज डाला था, और जब शूटिंग कंप्लीट हुआ तब भी डायरेक्टर ने ऐसा ये कड़ा वाला फोटोज डाला था, स्टार्टिंग में एक और एंडिंग में एक। मतलब अब अपडेट में भी कड़ा बताओ। ठीक है, तो अब अगला कुछ छोटा मोटा डिटेल्स या कहें माइक्रो डिटेल्स। वैसे है तो ये चुटकू मुटकू डिटेल्स ही, पर ये भी नोटिस करने लायक है इसलिए बता रहे हैं। स्टंट मास्टर थावसीराज, इनका हेयर कलर देखोगे तो शायद हमेशा से ये व्हाइट ही रखते हैं, पर पास्ट के सीन में बाकी सबके साथ इनका भी हेयर कलर ब्लैक रखा है, देखकर अच्छा लगा। जबकि पास्ट में इनका स्क्रीन टाइम ज्यादा था भी नहीं। पर यहाँ जो ये लिक्विड गुंडा के ऊपर गिरता है वो हाइना के लिए था क्या, उसका टारगेट जानने के लिए? पता नहीं, आपको खबर है तो हमें भी बताओ। हाँ, पर यहाँ और एक छोटा सा डिटेल्स, किसी के मन में अगर ये सवाल उठा होगा कि हाइना ने कैसे वो दरवाजा खोला होगा, तो भाई वो दरवाजा हाइना खोलकर नहीं आता, उससे पहले उसे सत्या खोल देती है। दो सेकंड के लिए एक छोटा सा सीन दिखाया है, आपने इसे मिस कर दिया था ना। ओके, अब ये भी एक नोटिस करने लायक डिटेल्स है कि जिस टोबैको से सारा झगड़ा स्टार्ट होता है, आखिर में उसी सिगरेट से या कहीं टोबैको से पार्थिवन सब कुछ खत्म कर देता है। और ये क्या, पार्थिवन का घुटनों पे अटैक करना कोई स्टाइल है क्या? क्योंकि ये पास्ट में भी ऐसा करता था और अब प्रेजेंट में भी। और अगला पार्थिवन का शर्ट, भाई क्या किसी ने नोटिस किया इसमें पार्थिवन का शर्ट कितनी बार फटा है? पहले हाइना एक शर्ट फाड़ा, फिर कॉफी शॉप में एक शर्ट फटा, बेटा ने जेवलिन चलाकर एक शर्ट फाड़ा, फिर पास्ट में गोली लगकर एक शर्ट फटा, और क्लाइमेक्स में तो भाई शर्ट जला ही दिया। मतलब कुछ सीन का तो समझ में आता है भाई, वो पार्थिवन को शर्टलेस दिखाना चाहते थे, पर बाकी के कुछ सीन तो शर्टलेस भी नहीं है। पर उसमें भी शर्ट फटा है। पता नहीं इसमें पार्थिवन के शर्ट को लेकर डायरेक्टर साहब की क्या दुश्मनी था जो वो उनका शर्ट को ज्यादा दिन टिकने नहीं देते थे। पता है ये थोड़ा स्टूपिड सा डिटेल्स है, पर नोटिस करने लायक था इसलिए बता दिया। वैसे ऐसे कुछ माइक्रो डिटेल्स और भी है, सोच रहा हूँ उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूं, देखेंगे होगा तो बना देंगे, पर अभी के लिए इतना रहने देते हैं और डायरेक्टर की इंटरव्यू की तरफ बढ़ते हैं। लियो मूवी रिलीज के बाद डायरेक्टर lokesh kanagaraj ने एक दो इंटरव्यू दिए हैं जहां वो लियो और lcu के बारे में बहुत कुछ बताए हैं, जिनमें से कुछ बातें तो हम पहले बता चुके हैं इसका बाकी सारे पार्ट्स में, पर उन सब के अलावा कुछ और भी नोटिस करने लायक स्पेशल बातें था जो हमने अभी तक नहीं बताया था, तो अभी हम उसके बारे में भी जानने वाले हैं। ठीक है, तो पहला लास्ट फोन कॉल पे जो विक्रम पहचाना क्या बोलने पर पार्थिवन के मुंह से जो रिएक्शन निकलता है उसके दो वजह हो सकता है, ऐसा डायरेक्टर ने बताया है। पहला ये कि पार्थिवन पहले से विक्रम को जानता है इसीलिए अच्छा तुम हो बोल के ऐसा रिएक्शन दिया है, और दूसरा ये कि पार्थिवन विक्रम को नहीं जानता इसलिए कौन है बोल के फिर से किसी का गेम बजाना पड़ेगा बोल के या कहीं फिर से लियो को बाहर लाना पड़ेगा बोल के ये रिएक्शन दिया है। मतलब डायरेक्टर यहाँ लियो को हीरोज के साइड में जाएगा, विलेंस के साइड में जाएगा या न्यूट्रल होके रहेगा नहीं बताया है, और सस्पेंस रख के इसे एक सरप्राइज बताया है जो कि हमारे ऑडियंस के लिए अच्छा ही है, पर हम सब जानते हैं लियो हीरोज के साइड ही आने वाला है, लेकिन फिर भी हमें देखना है ये है कि वो कैसे आता है और डायरेक्टर उसे किस मजबूरी में डालकर हीरो की टीम में लाते हैं। अगला माया के कैरेक्टर को लेकर जो थ्योरी बन रहा था कि वो पहले से एजेंट था या बाद में बना, मतलब बीच में ये भी बोला जा रहा था ना कि भाई विक्रम का ये भी कोई प्लान था, अमर को उस ऑडियो बुक तक पहुंचाने का काम इन्हीं का ही था, तो भाई उसके ऊपर भी डायरेक्टर बोल दिए कि उसे ये टीम में विक्रम के बाद भर्ती किया गया, नहीं तो उससे पहले वो वहाँ काम ही करती थी, मतलब मूवी की स्टोरी लाइन में। कहीं आप सच में मत मान लेना, अगर वो भी एक एजेंट होती तो उप्पिली, लॉरेंस और एजेंटीना की तरह लास्ट में इनके बारे में भी बता दिया जाता, पर वो एक एजेंट नहीं थी तो उसके बारे में नहीं बताया। चलो आशा है कि अब ये डाउट भी सबका क्लियर हो गया होगा। अब अगला हाइना, इस हाइना को लेकर भी डायरेक्टर एक इंटरव्यू में बोल रहे थे कि lcu में इनका एंट्री हो गया है तो अब आगे किसी भी मूवी में ये दिख सकते हैं। अब वो इसे kaithi 2 में लाएंगे कि नहीं वो तो पता नहीं, पर लियो 2 में और विक्रम 2 में कंफर्म, मतलब आगे lcu में हमें इनका भी कैमियो देखने मिलने वाला है। फिर आगे वो ये भी बोल रहे थे कि lcu में आगे हमें और भी नए नए कैरेक्टर सब देखने मिलने वाले हैं, विलन के साइड से संदनम का जगह लेने वाला, की रोलेक्स नाम से जाना जाने वाला, ऐसे और कितने पता नहीं, और कुछ हीरोज के साइड से भी। बाकी इनका स्पिन ऑफ और वेब सीरीज के बारे में तो आप जान ही चुके होंगे, फिर भी अगर कोई मिस कर दिया हो तो बता दे भाई lcu फैंस के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। सुनने को मिल रहा है lokesh kanagaraj सिर्फ वही मूवी बनाने वाले हैं जो मैन मैन कैरेक्टर के हो, बोले तो जैसे हो गया kaithi 2, rolex, leo 2 और विक्रम 2। इनके अलावा और भी जो साइड कैरेक्टर्स का मूवी और वेब सीरीज सब आने वाला है उसे डायरेक्टर उनका एडीज और बाकी डायरेक्टर को दे देने वाले हैं। इसका मतलब kaithi 2 के बाद या उससे पहले हमें रोज lcu का मूवीज और सीरीज देखने मिलने वाला है, क्योंकि lokesh kanagaraj अब अकेला नहीं रहे, एक टीम बना रहे हैं। और भाई वो तो अभी उनका एक नया प्रोडक्शन हाउस भी खोल डाले है जिसका नाम की g squad है, और इसका सिंबल भी किस तरह है देख रहे हो ना, मतलब भाई अब रेडी हो जाओ lcu की बवाल वाली अनाउंसमेंट सब देखने के लिए। तो भाई अब lcu फैंस लोग बताओ, है ना ये एक बहुत बढ़िया खबर? पर अभी के लिए रुक जाते हैं, इसका अच्छे से अनाउंसमेंट होने वाला है, तो तब तक के लिए इंतजार करते हैं, उसके बाद हम इन सब के ऊपर अच्छे से बात करेंगे, ठीक है। अब चलो वापस हिडन डिटेल्स पर आते हैं। भाई देखो ये lokesh kanagaraj के मूवी है तो इनके मूवी से तो कोई हंड्रेड परसेंट हिडन डिटेल्स निकाल कर खत्म कर ही नहीं सकता, जरूर सबसे कुछ ना कुछ छूट ही जाएगा, क्योंकि ये मूवी ही ऐसे बनाते हैं यार। पर फिर भी हमसे जितना हो पाया हम वो सारी डिटेल्स को निकाल कर उसे चार पार्ट में कवर करने की कोशिश किया और आप सबके लिए वीडियो बनाया, जिसे देखने के बाद हमें आशा है कि आप सबको भी मजा आया होगा। लेकिन फिर भी अभी भी कुछ छुटकू मुटकू डिटेल्स बाकी है जिसे हम कवर नहीं कर पाए, जैसे कि जोशी के फोन में पार्थिवन का नंबर लियो नाम से सेव हुआ है, पर वो इसमें लियो के तलाश में भी दिख रहा है, क्यों? ऐसे और भी बहुत से डिटेल्स है जिसे आप लोगों ने कमेंट भी किया है, पर उन सब के ऊपर हम अभी तक बात नहीं किए हैं। तो हम लाएंगे इसका एक और स्पेशल पार्ट भी लाएंगे जिसमें हम वो सारी छोटी मोटी डिटेल्स के ऊपर भी बात करेंगे, पर उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा भाई, क्योंकि हमारे यहाँ फेस्टिवल चल रहा था और एनिमल का ट्रेलर आ गया तो हम उसके ऊपर वीडियो बना नहीं पाए, क्योंकि उसके बाद ही लियो आ गया और इसीलिए हमें गालियां भी पड़ रही है। तो नेक्स्ट हम एनिमल के ऊपर एक वीडियो बनाएंगे, फिर एनिमल मूवी आ रहा है, सलार का ट्रेलर आ रहा है, तो थोड़ा टाइम लगेगा, पर हम जरूर इसका नेक्स्ट पार्ट लाएंगे जिसमें हम आप लोगों का कमेंट किया हुआ सारा डिटेल्स के बारे में भी बात करेंगे। तो भाई तब तक के लिए lcu से थोड़ा बाहर आते हैं, उसके बाद फिर से हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलो भाई फिर इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।